बकरीद का वीडियो डालने से पहले हमने लोगों से पूछा कि हम इसको कब डालें, तो बहुत से लोगों ने कहा सर इसको डालिए ही मत क्योंकि ये खतरे से खाली नहीं है। देखिए, मुझे नहीं लगता अगर मैं अपनी बात सम्मानजनक रूप से रख रहा हूँ तो इसमें कोई भी खतरा है। हाँ, ये ज़रूर है कि social media ने एक नफ़रतों का माहौल सा बना रखा है, क्योंकि एक तरफ वो लोग हैं जो इंग्लिश बोलते हैं, सरकार की हर नीति की बिना सोचे समझे आलोचना करते हैं। एक तरफ वो लोग हैं जिनकी भाषा बिना गाली का सहारा लिए आगे नहीं बढ़ती। एक तरफ वो लोग हैं जो मज़हब के नाम पे ऐसी ऐसी बातें बोलेंगे, कर गुजरेंगे जिससे पूरी कौम बदनाम होगी। एक तरफ वो लोग हैं जो राजनीति में विफल हैं, जिनको धर्म के नाम पे नोट बटोरने हैं। ये वो लोग हैं जिनको श्रुति और स्मृति में फ़र्क नहीं पता होगा, गीता छोड़िए इन्होंने गीता सार नहीं पढ़ा होगा। और social media इनको भिड़ाता रहता है क्योंकि उसको अपनी रोटियां सेकनी है। और इस चक्कर में हम डरे डरे रहते हैं। मैं आपको एक रियल लाइफ एग्जाम्पल देता हूँ। सड़क पे अगर किसी लड़की के साथ कोई बदसलूकी कर रहा है, आप उसकी मदद कर सकते हैं, तो क्या मदद करने से पहले आप पूछेंगे कि भाई तुम्हारी पॉलिटिकल आइडियोलॉजी क्या है, या तुम किस धर्म की हो या किस जाति की हो? तो जिस चीज़ से हम डर रहे हैं ना, वो तो मौजूद ही नहीं है, पर ये डर इतना ठोस हो गया कि इसने संवाद को दबा दिया। और ये बात खतरे से खाली नहीं है, क्योंकि एक संवाद ही तो है जो समाज को सभ्य बनाता है। संवाद की वजह से ही तो आज हम जंगल से यहाँ तक पहुँचे हैं। तभी तो जब कोई तानाशाह होता है, सबसे पहले वो संवाद को दबाता है। तो मैं यही कहूँगा कि चाहे कोई कुरीति हो या कोई कंपनी पेड़ काट रही हो या कोई कंपनी जिसकी वजह से गाय कट रही हो, उसके बारे में बात करते रहिए। हाँ, अपनी बात सम्मानजनक रूप से रखिए।